दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आप इलेक्ट्रिकल मीटर से रिलेटेड कई सारे बातें जानने वाले हो। जैसे कि पहले कई सारे लोग किस तरीके से इलेक्ट्रिकल मीटर लगे होने के बावजूद भी बिजली की चोरी कर लेते थे। साथ ही साथ एक और सवाल हम यह भी जानेंगे कि अगर हम भी हमारे घर के लोड को कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर लेते हैं, मतलब कि हमारा जो मेन मीटर है उस मेन मीटर से हम सिर्फ़ neutral को लेते हैं और जो हमारे लोड को neutral मिलना चाहिए वह neutral हम किसी दूसरे मीटर से दे देते हैं, तो इस केस में क्या होगा। तो दोस्तों चलिए फिर बिना ज्यादा देर करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
पहले आपको कुछ वीडियो की स्टार्टिंग में।
दोस्तों बातें अर्थिंग से रिलेटेड बताना चाहता हूँ। दोस्तों आप सभी जब भी पहले कभी गांव में जाते थे या आज भी जाते हो तो कई बार आप सुनते हो वो लोग बोलते हैं कि उनके घर पे मीटर भी लग रहा है फिर भी उनका जो बिल है वो काफी ज्यादा कम आता है, चाहे वो अपने घर में एसी फ्रिज भी लगा के रखते हैं। तो ऐसा किस वजह से? तो दोस्तों इसके पीछे जो रीजन है वो है कि वहां पर जो मीटर लगा हुआ है, जो बिजली का जो मीटर लग रहा है वह हमारा अलग लगा हुआ होता है। आप सभी को ऑलरेडी पता भी होगा कि पहले के समय हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी के मीटर लगे होते थे वह हमारे दूसरे टाइप के मीटर होते थे, जिसे कई सारे लोग चक्री वाला मीटर भी बोलते थे या फिर हम उसे इलेक्ट्रोमैकेनिकल मीटर बोलते हैं। दोस्तों वह जो मैकेनिकल मीटर होता था उसकी मदद से लोग इस तरीके से चोरी करते थे। जैसे मान लीजिए कि उनके घर पे एक मीटर लग रहा है और इधर से गवर्नमेंट का फेस और neutral आके उनके मीटर में जा रहा है। अब मीटर का जो आउटपुट है, इस मीटर के आउटपुट से सिर्फ वो एक फेस वायर को ही यूज में लेते थे और इस फेस वायर से ही वो अपने लोड को कनेक्ट कर लेते थे। लेकिन अब बचा neutral इस लोड को चलाने के लिए, तो वह क्या करते थे, वह इस लोड को neutral हमारे मीटर से लाके नहीं देते थे, वो अपने घर में या घर के बाहर कहीं पर एक अर्थिंग को कर लेते थे और उस अर्थिंग का ही उपयोग एज ए neutral ले लेते थे। मतलब कि यहाँ से मीटर से जो neutral आ रहा है इस neutral को उपयोग नहीं करते, वह neutral की जगह अर्थिंग का उपयोग ले लेते थे। और ऐसा करने के बाद में हमारे जो मीटर होते थे इलेक्ट्रोमैकेनिकल वो हमारे काम ही नहीं करते थे और उनका जो बिल है वो बिल काफी कम आता था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक और सवाल आप सभी के मन में आएगा कि यह जो मेथड है कि हम हमारे उपकरण को अर्थिंग से चला रहे हैं, क्या यह सही है या फिर गलत है? तो दोस्तों इसका जवाब सिंपल सा है कि जो हमारी अर्थिंग होती है, इस अर्थिंग का जो मेन काम होता है वह प्रोटेक्शन के लिए किया जाता है। माना कि कई जगह पर गाँव में जहां पर हमारा neutral प्रॉपर नहीं है या neutral हमारा वीक है, उस जगह हम आज भी अर्थिंग का उपयोग ले लेते हैं, लेकिन ये एक सही तरीका नहीं है किसी भी लोड को चलाना। तो इस बारे में तो हमने बात कर ली कि आखिर पहले के समय कैसे लोग इलेक्ट्रिसिटी बिल की चोरी करते थे। लेकिन अगर हम आज के समय की बात करें कि आज के समय आखिर क्या होता है, तो आप सभी को ही पता है कि अब जो भी पुराने मीटर लगे रहते थे वो सारे बदल कर अब ये डिजिटल मीटर लगा दिए गए हैं। अगर आप चाहे गाँव में भी जाके देखोगे तो वहां पर भी आपको सभी घरों पे डिजिटल मीटर ही देखने को मिलेंगे। अब सवाल आता है कि अगर कोई इंसान जो हमारा डिजिटल मीटर है, इस डिजिटल मीटर से सिर्फ फेस का उपयोग करे और जो हमारा neutral है वो neutral किसी और मीटर से ले ले या फिर इस neutral की जगह वो पहले की तरह अभी भी अर्थिंग कर दे, तो उस केस में भी हमारा जो ये मीटर है इस मीटर में बिल आएगा या नहीं? और अगर आएगा तो वह करते हैं कि अगर कोई इंसान बल्ब को दूसरे साइड से neutral की जगह ग्राउंडिंग का उपयोग करे तो उस समय अगर वहां पर डिजिटल मीटर लग रहा है तो उस समय हमारा डिजिटल मीटर में हमारा कंजप्शन शो होगा, हमारी यूनिट आएगी के डब्ल्यू एच।
सबसे पहले बात किस मीटर में आएगा।
बढ़ेंगे। तो आपको ध्यान रखना है, पहले के समय जिस तरीके से बिजली की चोरी की जाती थी वह हमारे डिजिटल मीटर के साथ में बिल्कुल काम नहीं करती है। इसके अलावा हम एक और दूसरे सवाल पे बात करते हैं कि अगर हम कुछ इस तरीके का कनेक्शन कर लेते हैं कि हमारे पहले मीटर से हम फेज को ले लेते हैं और दूसरे मीटर से हम हमारे neutral को ले लेते हैं, तो इस केस में कौन से मीटर में हमारे यूनिट हमें आएगी, किसमें हमारा कंजप्शन शो होगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अगर आप इस केस में डिजिटल मीटर का उपयोग कर रहे हो, फेज का उपयोग कर रहे हो, इसमें भी आपके के डब्ल्यू एच पड़ेंगे, इसमें भी आपकी यूनिट आएगी और हमारा जो दूसरा मीटर है इस दूसरे मीटर के अंदर भी हमारे के डब्ल्यू एच बढ़ेंगे, इसमें भी यूनिट आएगी।
मीटर है जिससे आप तो आपका जो।
मतलब कि आपको डबल बिजली का बिल देना पड़ेगा। तो इन सभी पॉइंट को ही मैं आपको बताना चाहता था। उम्मीद करता हूं कि अब आपको डिजिटल मीटर से रिलेटेड कई सारी बातें क्लियर हो गई होगी। अगर अभी भी आपके कोई सवाल इस वीडियो के प्रति या इलेक्ट्रिकल जुड़े रह गए हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो से आप पसंद करते हैं। आज।